Okay. Hello my dear students, this is Anushka Choudhary, your chemistry mentor. So my dear students, आप अभी हो सकता है कि क्लास 11th में हो और आप अपनी chemistry की जर्नी स्टार्ट करने वाले हो। हो सकता है कि आप neet 2025 एस्पिरेंट हो एंड chemistry में थोड़ा बहुत स्ट्रगल कर रहे हो, एक सही मार्गदर्शन की ज़रूरत हो कि कैसे हम अप-, अपनी chemistry को एकदम टॉप नॉच कर सकते हैं, क्या वो बेसिक चीज़ें होती है। देखो जैसे एक घर बनता है ना, तो घर के कुछ building blocks होते हैं और जो बेस होता है, जो फाउंडेशन होता है, वो बड़ा स्ट्रांग होना चाहिए। एक बार वो स्ट्रांग हो गया तो ऊपर का जो मकान है वो तो एकदम, अ, स्टेबल रहता है, राइट? यस, तो बेटा बस वही चीज़ हमारे यहाँ पर स्टडीज़ में अप्लाई होती है। जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है that is foundation. Building block जो हो वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, बेस बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। एंड आज मैं आप लोगों को उसी में हेल्प करने वाली हूँ। I am going to share few topics जो आपके chemistry की जर्नी को बहुत ही अमेजिंग बना सकते हैं, ठीक है। यस, तो पहले मैं आप लोगों को उन मेजर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बता देती हूँ जो जनरली ना हम जब हम पढ़ते हैं तो हम इग्नोर कर देते हैं या फिर हमें पता ही नहीं लगता कि वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, right? Yes, so let's start that and उसके बाद में तुम्हारे लिए एक सरप्राइज भी है। चलिए चलिए चलिए, ओके। तो बेटा ये है सारे के सारे वो टॉपिक्स जो आपको करने ही करने चाहिए, क्योंकि कोई भी चैप्टर हो चाहे chemistry का, ये यूज होते ही होते हैं। तो जल्दी से वन बाय वन हम इनके बारे में discussion, discussion, wow, discussion start करते हैं। तो the first is my dear students graphs. Graph से रिलेटेड अगर आप लेटली नीट के, अ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स देखेंगे तो ग्राफ से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। अ, नीट का जो लेवल है अब बेटा उस तरह से क्वेश्चंस पूछने का हो गया है जहां पे आपसे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जहां पर आपके एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज को ज़्यादा चेक किया जाता है। और जो ग्राफ्स होते हैं ना वो एक्चुअली आपके एप्लीकेशन को बहुत ज़्यादा टेस्ट करते हैं। थियोरेटिकल क्वेश्चंस जो हैं वो तो आप बहुत अच्छे से कर लेते हैं, बट ग्राफ्स के अंदर ना हम कुछ रट नहीं सकते हैं। ग्राफ्स अगर हमें आते हैं, हमें कॉन्सेप्ट्स अगर उनके क्लियर हैं, तभी हम उस, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस का आंसर कर पाएंगे। तो इसकी ना डीप नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ग्राफ्स आर वन थिंग जिसका बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए, तभी आप chemistry के अंदर आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट बेटा अगर हम बात करें कन्वर्जन्स की, तो कन्वर्जन्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि बहुत बार आपको डेटा जो होगा वो किसी और यूनिट में दिया होगा और आपसे आंसर जो है वो किसी और यूनिट में पूछा होता है। तो ये जो यूनिट कन्वर्जन्स होते हैं, चाहे वो एनर्जी के यूनिट कन्वर्जन हो या फिर बेटा डिस्टेंस के, वेलोसिटी के, बहुत सारे अलग-अलग यूनिट कन्वर्जन्स होते हैं। न्यूमेरिकल्स सारे के सारे ऑल इन ऑल यहीं पर कवर हो जाते हैं। मे बी आपको फॉर्मूला आता है, मे बी आपने पूरा का पूरा क्वेश्चन बहुत सही सही कर लिया, लेकिन अगर तुम्हें कन्वर्जन्स नहीं आते तो तुम्हारे मार्क्स वहीं पर खत्म हो जाएंगे। सो दिस इज समथिंग जो इतना बेसिक है लेकिन उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो that is my dear students significant figures. Significant figures बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है और जनरली हम ना इसको इग्नोर कर देते हैं। ये आई थिंक आपको फिजिक्स में भी पढ़ाया जाता है, लेकिन मैं तो भाई chemistry में भी बढ़िया से पूरा का पूरा डिटेल में पढ़ाती हूँ। अब सिग्निफिकेंट फिगर्स में क्या होता है कि मान लो तुम्हें कोई न्यूमेरिकल दिया, मे बी तुम्हें यूनिट कन्वर्जन भी आता था, तुमने पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, अब लास्ट में ना वो सिर्फ एक लाइन लिख देंगे कि टेल अस योर आंसर और give your answer up to 3 significant figures. अब जब रूल्स ही नहीं आते कि सिग्निफिकेंट फिगर्स निकालते कैसे हैं, कैसे करोगे क्वेश्चन, सारा कुछ आता था, पूरा टॉपिक आता था, सारे न्यूमेरिकल अच्छे से सॉल्व किया, लेकिन सिग्निफिकेंट फिगर्स ही नहीं निकालना आता, तो वहीं पे आंसर गलत हो जाता है। और जब एग्जामिनर को आपको ट्रिक करना होता है तो वो यहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस पूछता है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ ना, ये बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें माय डियर स्टूडेंट्स तो that is rounding off. Rounding off से भी रिलेटेड, बिल्कुल जैसे अभी मैंने आपको बोला सिग्निफिकेंट फिगर्स, वैसे ही राउंडिंग ऑफ से भी क्वेश्चन आते हैं कि आपको पूरा न्यूमेरिकल सॉल्व करना है एंड देल से कि राउंड, अ, और राउंड ऑफ का कोई पार्ट दे देंगे कि आप इसको राउंड ऑफ करके हमें इसका आंसर बताइए। तो राउंडिंग ऑफ से रिलेटेड भी आपको सारे के सारे रूल्स पता होने चाहिए और बहुत ईजी रूल्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि ये टॉपिक्स बहुत कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, नहीं। अच्छा, हमारा लॉग प्रॉपर्टीज रह गया। Yes, one is my dear students log properties and log जो है वो chemistry के अंदर हर जगह पर यूज हो रहा है, लिटरली हर जगह पर यूज होता है लॉग। और ज़्यादातर जो मेरे एक्सपीरियंस से मैंने स्टूडेंट्स को देखा है वो इसी लॉग वाले पार्ट में ना स्ट्रगल करते हैं, बिकॉज, uh, जब हम नीट एस्पिरेंट होते हैं तो हमें मैथ से बहुत डर लगता है और मैथ से डर लगता है तो हमें लॉग से बहुत प्रॉब्लम होती है। बट लॉग में ना ऐसा बहुत डिटेल में नहीं जाना है, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से जितना इंपॉर्टेंट होता है बेसिक लॉग प्रॉपर्टीज जो होती हैं वो आपको आनी चाहिए, ठीक है। अ, क्योंकि अगेन हर चैप्टर के अंदर किसी ना किसी तरह से लॉग जो होता है वो प्रेजेंट होता ही होता है। मे बी आपको एक इक्वेशन दे देंगे और आपसे ना ग्राफ बनाने को पूछ लेंगे, यानी कि इस पार्ट और इस पार्ट को एक साथ रिलेट करके क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ग्राफ बनाने को बोल देंगे log A versus log T, let's say, ठीक है। तो आपको पहले उस इक्वेशन का लॉग निकालना पड़ेगा और फिर आप उसका ग्राफ प्लॉट कर सकते हो। तो इसलिए ये जो कुछ कुछ बेसिक चीजें हैं they are very important, they play a very very important role. Last अगर हम बात करें तो एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन, बेटा एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन जो है वो एक बहुत ही छोटा सा पार्ट है, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, बट बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके कंसेप्चुअल क्वेश्चन कोई आना हो तो वो एक्यूरेसी एंड, अ, प्रिसीजन से भी आ सकता है, ठीक है। यस, तो ये वो building blocks हैं जो आपके फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करेंगे। अगर आपको इनकी नॉलेज है तो आप आगे बहुत आराम से बढ़ पाएंगे। अब आप सभी के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि मैम ये सारे टॉपिक्स जो हैं वो हम कैसे कवर करेंगे, तो इसका भी सोल्यूशन है मेरे पास, and that is the surprise my dear students. I am planning, I am planning कि मैं आपको ये सारे building blocks one by one इस सेशंस लेकर पूरे कंप्लीट कराऊं, बहुत डिटेल के अंदर, कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, कोई चीज़ पीछे नहीं रहनी चाहिए। You just have to tell me in the comment section क्या आप चाहते हैं कि ये building blocks जो हैं उनके मैं sessions आपके साथ लूँ, ठीक है। यूट्यूब पे होंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, but you have to tell me in the comments if you want this और not. Each and every student has to comment and only then I'll, I'll prepare amazing sessions for you, ठीक है। ऑल्सो बेटा अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आपके लिए आ गया है फीनिक्स 2.0 रीलोडेड बैच, ठीक है। मैं फीनिक्स 2.0 रीलोडेड बैच में पढ़ा रही हूँ और वो आप प्लस Subscription से ले सकते हैं। और प्लस Subscription ना बहुत ही बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस के अंदर अभी चल रही है my dear students, at just rupees five four triple five four double nine, right, yes. And आपको सिर्फ एक कोड यूज़ करना, ईजी सा कोड है ए सी फाइव। ए सी फाइव क्या है? Anushka Choudhary 5, राइट, यस। तो आपको 1 ईयर का Subscription मिल जाएगा जिसके अंदर test series, D P Ps, doubt solving sessions, मेरे लेक्चर्स, बायो के लेक्चर्स, फिजिक्स के लेक्चर्स, जो भी आपका फेवरेट एजुकेटर है आप उनसे पढ़ सकते हैं। And all this only at 5499। Limited offer है बेटा, जल्दी प्राइसेस बढ़ जाएँगे, तो इसलिए you should go for it अगर आप प्लान कर रहे हैं तो, ठीक है, यस। अ, अगर मेरा कोड यूज़ करोगे तो मेरा मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हो जहाँ पर मैं आपको पर्सनली मेंटर करूँगी, सो सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएँगी, ठीक है, यस, परफेक्ट है। अ, बैच के बारे में आपको बता दिया जाए, ये टीम निंजास है बेटा, वो रही मैम, ये रहे Prateek sir, Gargi ma'am, right, yes. तो ये आपकी टीम निंजास है, S K Singh sir, right, yes. तो ये आपकी टीम निंजास है बच्चे। हम आपको फीनिक्स 2.0 रीलोडेड बैच के अंदर पूरा का पूरा पार्ट पढ़ाने वाले हैं, एकदम एम्स तक छोड़ के आएँगे, इसकी गारंटी दे देती हूँ, ठीक है, यस। और आप इसको, अ, इस बैच के लिए सिर्फ और सिर्फ एक कोड यूज़ करना है, विच इज़ ए सी फाइव, ठीक है। बहुत ही अमेजिंग बैच है, बहुत ही ज़्यादा प्लान तरीके से प्रिपेयर कर गया है, it will help you a lot, perfect. आगे बढ़ते हैं। अ, अगर बेटा आप क्लास 11th में हैं तो आप निम्बस 3.0 बैच ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये सुपर 6 की टीम है जो आपको पढ़ाने वाली है, so you can go for plus subscription here as well. Plus के लिए भी जा सकते हो, अ, प्लस भी है और आइकॉनिक भी है, ठीक है। तो जो आपको सूटेबल लगे you can go for it, perfect. अ, आगे अगर हम बात करें तो बेटा अभी जो है, अ, जो neet 2024 जिन्होंने अभी दिया है, अ, उन लोगों के लिए है बेटा, आपने अभी आई होप आप सभी को पता है कि आपकी ओ एम आर की स्कैन कॉपी आपको मिल गई है, तो आप अपना रैंक प्रेडिक्ट कर सकते हैं। कितना अमेजिंग फीचर है, अपना बस स्कोर डालो and you can predict your rank. Link जो है वो नीचे आपको मिल जाएगा, आप वो गूगल फॉर्म ज़रूर भर देना, predict your rank and let us know. अगर आपका बहुत अच्छा रैंक आता है तो बेटा सी कितने अमेजिंग अमेजिंग रिवॉर्ड्स हैं आप लोगों के लिए, बहुत ही मजा आने वाला है। Go through it and do let me know in the comments कि क्या स्कोर आ रहा है आपका, ठीक है। Yes, let's move forward. Yes, so this is all about, this is all about today's this amazing video. मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना क्या आप वो सारे building blocks के लाइव sessions चाहते हैं कि नहीं। We'll meet in the next session. Till then keep smiling, bye bye, take care, all the very best.